रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। शहर में आवारा कुत्तों का आतंक, एक साथ चार बच्चों को किया घायल। लोगों ने नगर पालिका से की आवारा कुत्तों को पकड़कर जंगल में छोड़ने की मांग। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आवारा कुत्तों के द्वारा एक मासूम की मौत की नींद सोलाने का मामला अभी ठंडा भी नहीं हो पाया कि शहर में आवारा कुत्तों का आतंक मचा रखा है। आए दिन लोग कुत्तों के हमले का शिकार होकर अस्पताल पहुंच रहे हैं। रविवार को वार्ड नंबर 16 टेकरी निवासी चार बच्चों को एक कुत्ते के द्वारा काट लिया गया। चारों बच्चों का उपचार सिविल अस्पताल में कराया गया। वार्ड पार्षद लोकराज सिंह ठाकुर के द्वारा नगर पालिका को सूचित करने पर नगर पालिका के सफाई कर्मचारियों ने हालांकि उस कुत्ते को पकड़कर जंगल में छोड़ दिया, जहां से वो वापस अब कभी नहीं लौट पाएगा। प्राप्त जानकारी के अनुसार वार्ड नंबर 16 निवासी चार बच्चों में उमेश, सनाया, रामचरण और साहिल शामिल हैं। यह सभी बच्चे 8 से 12 साल की उम्र के हैं, जो मोहल्ले में खेल रहे थे। इसी दौरान कुत्ते के काटने से घायल हो गए थे और उन्हें अस्पताल में आकर अब बराबर इंजेक्शन लगवाना पड़ेंगे और बराबर इलाज कराना पड़ेगा। अस्पताल में कुत्तों के द्वारा लोगों को काटकर घायल करने के आंकड़ों पर अगर नजर डालें तो पता चलता है कि प्रतिदिन 10 से 15 लोग कुत्ते के हमले से घायल होकर सिविल अस्पताल पहुंच रहे हैं। यह स्थिति करीब एक महीने से बनी हुई है। अब उस कुत्ते से डरने की जरूरत नहीं है। नगर पालिका के कर्मचारियों ने कुत्ते को ऐसी यात्रा पर भेज दिया जो कभी वापस नहीं आ पाएगा। पर आप लोगों से बी न्यूज आग्रह करता है और निवेदन करता है कि जब आप घूमने घर से निकलें तो अड़ोस पड़ोस में आजू बजर बाजू में नजर जरूर रखें, क्योंकि आवारा कुत्ते घूमते हुए हर जगह मिल जाएंगे झुंड में। उनसे दूर रहें, सजग रहें, सतर्क रहें, जिससे आपको अस्पताल जाने की नौबत ना आए और आपको इंजेक्शन ना लगवाना पड़े। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता शरद।